नमस्ते दोस्तों, मैं कविता Radha ki Rasoi भिवानी में आपका स्वागत करती हूँ। आज हम बनाएंगे Pune Ki Famous Mango mastani, जिसे देखते ही मुंह में पानी आ जाए। इसका स्वाद Mango Shake से कहीं बढ़कर है। तो चलो रेसिपी बनाना शुरू करते हैं। यहाँ पर हमने पके हुए मीठे और ठंडे दो आम लिए हैं। इन्हें अच्छे से वॉश कर लिया था। आम की टॉप हटाकर इन्हें हल्के हाथों से छीलेंगे, जिससे कि आम का पतला छिलका उतरे। आम मीठा होगा तभी Mango Shake अच्छा बनेगा। आम में छोटे-छोटे कट्स लगाकर इन्हें छोटे टुकड़ों में काटेंगे, जिससे कि आम की प्यूरी इजीली बन सके। आम का पल्प हटाने के बाद गुठली हम हटा देंगे। दोनों आम हमने काट लिए हैं। यहाँ पर हमने अमूल गोल्ड का 500 सौ एम एल मिल्क लिया है। इसके बाद मिक्सी के जार में कटा हुआ आम डालेंगे। चीनी कितनी डालें, आम खट्टा होगा तो चीनी ज़्यादा डलेगी। यहाँ पर हमने पाँच छः टीस्पून चीनी डाली है। इसके बाद आधा दूध मिक्सी के जार में डालकर तीन चार मिनट तक ग्राइंड करेंगे, जिससे कि आम की फ़ाइन प्यूरी बन सके। जार को खोलकर बाकी बचा दूध भी मिक्सी के जार में डालेंगे। यहाँ पर हमने मदर डेयरी की वनीला आइसक्रीम ली है। Mango Shake में आइसक्रीम डालने से Mango Shake क्रीमी बनेगा। तीन चार स्कूप भरकर आइसक्रीम Mango Shake में डालेंगे। दो से तीन मिनट तक इसे एक बार और ब्लेंड करेंगे। ये अच्छे से मिक्स हो गया है। यहाँ पर हमने एक टीस्पून सब्जा सीड्स को आधा घंटा पानी में सोक कर लिया था। Mango mastani सर्व करने के लिए गिलास में एक एक दो दो टीस्पून सब्जा सीड्स डालेंगे। इसके बाद ठंडा ठंडा क्रीमी क्रीमी Mango Shake डालेंगे। गिलास थोड़ा खाली रखेंगे जिससे कि दूसरी चीज़ें भी डाल सके। इसके बाद डालेंगे एक एक स्कूप आइसक्रीम। इसके बाद डालेंगे रूह अफ़ज़ा शरबत, जिससे कि Mango mastani देखने में सुंदर लगेगी। इसके बाद डालेंगे बारीक कटे हुए ड्राई फ्रूट्स, काजू, बादाम और पिस्ते। यहाँ पर हमने ग्रीन टूटी फ्रूटी ली है। इसके बाद डालेंगे एक एक चेरी। इसके बाद डालेंगे मैंगो चंक्स और लास्ट में डालेंगे सब्जा सीड्स। हमारी ठंडी ठंडी Mango mastani सर्व करने के लिए तैयार है। इसे खा सकते हैं और पी भी सकते हैं। इसीलिए इसे सर्व करते समय एक स्पून और एक स्ट्रॉ साथ रखें। इतने सामान से साढ़े तीन गिलास Mango mastani बनी है। इसे किसी जन्मदिन या पार्टी में बना सकते हैं। आज की रेसिपी पसंद आने पर वीडियो को करें लाइक और चैनल को करें सब्सक्राइब। फिर मिलेंगे एक नई रेसिपी के साथ। तब तक के लिए bye bye and take care.